How to fix OnePlus Photos Not Showing in Gallery problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में photos not showing problem solve कैसे कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आपके जो गैलरी है उसमें अगर फ़ोटोज़ शो नहीं कर रहा है तो वो आपकी गैलरी के प्रॉब्लम है और मोबाइल के भी यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम दे रहा है, ठीक है। तो आपको दोनों ही Problem Solved करना होगा। तो कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो पे बताऊंगा। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या होगा, अगर आपका फ़ोटोज़ जो है शो नहीं कर रहा है गैलरी के अंदर पे, तो आप मोबाइल को रिस्टार्ट करके अपने प्ले स्टोर में जाइए। उसके बाद यहाँ पे टाइप कीजिए गैलरी, ठीक है। तो ये जो गैलरी है दोस्तों आ, शायद ये अप अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे गैलरी को सर्च करते हैं, कौन सा वाला गैलरी है मेरा, तो वन प्लस के गैलरी होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों वन प्लस गैलरी। तो इसको अपडेट करना होगा। अपडेट पे क्लिक करके अपडेट कर देना। अपडेट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखें, अगर Problem Solved होते हैं तो ठीक है, अगर अपडेट के बाद भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए दोस्तों सेटिंग पर। उसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाना है, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करके आपको गैलरी ओपन करना है, ठीक है। तो गैलरी पे जाइए, स्टोरेज एंड कैश पर जाके क्लियर स्टोरेज करके ओके कर देना। ओके करने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद परमिशन पे जाना है और सारे परमिशंस गैलरी का इनेबल कर देना है, ठीक है। सारे परमिशन अलाउ करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें और उसके बाद दोस्तों दोबारा से चेक करके देखें, आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका होगा। अगर आपका Problem Solved हो जाता है तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए दोस्तों अपने प्ले स्टोर में और इस वाले गैलरी को जो है अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कीजिए। अनइंस्टॉल भी आप यहीं से कर सकते हैं और री इंस्टॉल भी आप यहीं से कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो जाइए सेटिंग और उसके बाद सिस्टम और उसके बाद सिस्टम अपडेट पर जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना, क्योंकि दोस्तों सॉफ्टवेयर अपडेट रहना बहुत ही ज़रूरी है। अगर सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो दोस्तों आपको गैलरी के रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैंने जैसे कि आपको स्टार्टिंग पे बता दिया था, ये जो प्रॉब्लम है आपके गैलरी के भी प्रॉब्लम है, साथ ही साथ आपके जो यहाँ पे, आ, फ़ोन है उसके भी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.